हेलो व्यूअर्स, मैं हूँ अर्पिता और आप देख रहे हैं मेरा चैनल जायका फ्यूजन। तो आज मैंने आपके लिए मटर पनीर बनाया है बिल्कुल नए प्रोसेस से। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मटर पनीर के लिए मैंने ये फ्रेश 200 ग्राम मटर ली है। ये 200 ग्राम पनीर है, इसको इस तरह से क्यूब्स में काट लिया है। दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बारीक चॉप्ड कर लिया है और ये आठ लहसुन को मैंने इस तरह से क्रश कर लिया है। मैंने ये एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है, दो हरी मिर्च ली है और डेढ़ इंच अदरक के टुकड़े हैं। इनको मिक्सी में थोड़ा सा पानी डाल के पेस्ट बना लेंगे। अब मटर को एक सीटी लगाकर कुकर में बॉईल कर लेंगे। मटर में हमें बहुत थोड़ा सा पानी डालना है, बस इतना ही पानी डालना है जिससे कि मटर बस डूब जाए। हमें मटर को बस सॉफ्ट कर लेना है। जैसे ही कुकर में एक सीटी आ जाए, फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिए और पूरे स्टीम को निकाल लीजिए। हमें मटर को ओवर कुक नहीं करना है, बस हमें इसे थोड़ा सा बॉईल कर लेना है जिससे कि ये बहुत अच्छे से ग्रेवी में पकने के बाद जूसी हो जाए। हरी मटर कभी-कभी डायरेक्ट ग्रेवी में डालने से थोड़ी हार्ड रह जाती है, ठीक से बॉईल नहीं हो पाती है, तो वो खाने में अच्छी नहीं लगती है। तो इस तरह से आप मेरे प्रोसेस से बॉईल करके देखिएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। तो अब हम इन सारी चीज़ों का पेस्ट बना लेंगे और इसी के साथ इसमें डालेंगे दो छोटी इलायची, दो लौंग, दो दालचीनी के छोटे टुकड़े और थोड़ी सी काली मिर्च। साथ में डालेंगे थोड़ा सा पानी। अब हम इसका पेस्ट बना लेंगे। अब हम कुछ सूखे मसालों का पेस्ट बना के डालेंगे। तो मैंने एक कटोरी में वन टेबलस्पून ले लिया है दही और इसको बहुत अच्छे से फेंट लिया है। अब हम इसमें डेढ़ चाय का चम्मच मिलाएँगे बेसन। अब बेसन मिलाने के बाद हम इसको बहुत अच्छे से दोबारा से फेंट लेंगे। थोड़ा सा इसमें मिलाएँगे पानी। अब बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए जिससे कि कोई भी लम्स ना रह जाए। बेसन मिला के मैंने बहुत अच्छे से फेंट लिया है। अब इसमें हम पाउडर मसाले मिलाएँगे। तो सबसे पहले हाफ चाय का चम्मच मिलाएँगे हल्दी। अब एक चम्मच लिया है मैंने धनिया पाउडर, हाफ चम्मच लिया है ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच लिया है मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और ये है करीब एक चम्मच कसूरी मेथी और ये है हाफ चम्मच नॉर्मल लाल मिर्च पाउडर। तो इसको आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हैं। अब ये सारी चीज़ें हम इस मिक्सचर में मिला देंगे।
अब अच्छे से मिला लीजिए। अब एक कढ़ाई में मैंने वन टेबलस्पून सरसों का तेल ले लिया है। ऑयल को गर्म कर लीजिए और उसमें पनीर के क्यूब्स थोड़े से हल्के फ्राई कर लीजिए। हाई फ्लेम पर हम इसे बस एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। एक मिनट बाद हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और पनीर के क्यूब्स हम गर्म पानी में डाल देंगे। गर्म पानी में डालने से क्या होगा, ये बिल्कुल सॉफ्ट रहेंगे। मैंने ओवर फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये बिल्कुल रबड़ की तरह हो जाते हैं। अब उस ऑयल में मैंने और थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लिया है। अब इसमें मैं एक तेज पत्ता डाल दूँगी, एक सूखी लाल मिर्च तोड़कर डाल दूँगी और हाफ़ चाय का चम्मच जीरा। अब हम इसमें लहसुन ऐड करेंगे। हाफ़ मिनट फ्राई कर लीजिए। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। एक मिनट हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्याज को फ्राई कर लेना है। प्याज फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें टमाटर, अदरक का जो हमने पेस्ट बना के रखा था, वो पूरा पेस्ट डाल देंगे। तो मटर पनीर तो ठंड में सभी बनाते हैं। मैं अपने स्टाइल में आपको बना के दिखा रही हूँ। ये प्रोसेस बहुत इजी है और यकीन मानिए बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। एक चम्मच मिलाएँगे नमक और हाफ़ चम्मच मिलाएँगे चीनी। अब हमको मीडियम फ्लेम पर इसे एक मिनट बहुत अच्छे से भून लेना है। अब एक मिनट बाद दही में मैंने जो सूखे मसालों का मिक्सचर बना के रखा था, वो डाल देंगे। इसमें हमने बेसन ऐड किया था, इसलिए मसाला थोड़ा गाढ़ा हो गया है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएँगे। हमें ख्याल रखना है कि हमारा मसाला जलना नहीं चाहिए। मसाला बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है। मसाले ने अपना तेल छोड़ दिया है, देखिए। ये सारा ऑयल निकल आया है। अब हमने जो मटर बॉईल करके रखी थी, हम इसमें वो मिला देंगे। मटर में बहुत थोड़ा सा पानी था तो वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब हाई फ्लेम पर हम मटर के साथ इस मसाले को एक मिनट के लिए भून लेंगे। मटर को हमने 30 परसेंट कुक किया है और अब ग्रेवी में बाकी कुक हो जाएगा ये। तो आपको जितनी भी ग्रेवी रखनी हो, आप उतना पानी डालिए। इस स्टेज पर आपको नमक और मिर्च जो भी ज़्यादा ऐड करना हो, वो कर लीजिए। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। अब हम ढक्कन को खोल लेंगे और जो पनीर के क्यूब्स हमने पानी में भिगो के रखे थे, वो हम डाल देंगे।
बस पनीर के क्यूब्स डालने के बाद हम इसे और दो मिनट के लिए ढक देंगे। फिर से ढक्कन को हटा लेंगे। फ्लेम को बिल्कुल सिम पे कर दीजिए। मटर पनीर ऑलमोस्ट तैयार है। अब लास्ट में हम इसमें गरम मसाला पाउडर डालेंगे हाफ़ चम्मच और थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया। तो फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, मटर पनीर बिल्कुल तैयार है। और इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए अगर आप मटर पनीर बनाते हैं तो ये बहुत टेस्टी बनेगा।